कहा जाता है कि रावण की मृत्यु के बाद उसकी पत्नी mandodari भगवान raam से मिलने उनके शिविर में पहुंची। जैसे ही वो उनके शिविर में गई, वहां उपस्थित सभी वानर आदि जो जानते थे कि mandodari एक पतिव्रता और उत्तम स्त्री है, तो उन्हें भगवान raam से मिलने जाने दिया गया। भगवान raam उस समय समुद्र की तरफ मुंह करके खड़े थे और वो इस बात को सोचकर बहुत दुखी थे कि ये भीषण नरसंहार जो हुआ इसे रोका जा सकता था। mandodari भगवान raam की तरफ बढ़ी, तब mandodari की जो परछाई थी, उनकी जो छाया थी, वो भगवान के चरणों की तरफ पड़ने ही वाली थी कि उससे पहले ही भगवान raam ने जब ये महसूस किया कि किसी स्त्री की छाया उन पर पड़ रही है, तो फौरन वो सतर्क होकर वहां से उठ खड़े हुए। उसके बाद उन्होंने mandodari की तरफ मुंह किया और दोनों हाथ जोड़ के उन्हें माता कहकर संबोधित किया। mandodari से भगवान raam ने कहा कि आपके पति त्रिलोक विजेता थे, आपके पति महाज्ञानी थे, महापंडित थे, लेकिन उन्होंने अनीति की जिस वजह से मुझे उनका वध करना पड़ा, जिसके लिए मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ। mandodari ने कहा कि मैं आपको यहाँ कोसने नहीं आई हूँ, बस जानना चाहती थी कि त्रिलोक विजेता मेरे पति आखिर तुमसे कैसे हार गए, लेकिन मुझे तुम्हारे पलटने से पहले ही मेरे इस प्रश्न का उत्तर मिल गया। मेरे जैसे सुदर्शना के होते हुए भी वो पर स्त्री से पर स्त्री को स्त्री को पाने की इच्छा रखते थे। मेरे जैसे सुदर्शना और सुलक्षणा के होते हुए भी उन्हें एक वल्कल वस्त्र पहनी हुई किसी और की पत्नी भाई, और वो उसे बिना उसकी इच्छा के ही लंका में उठाकर ले आए। और एक तरफ तुम हो raam, तुम्हें आभास हुआ कि तुम पर किसी पर स्त्री की छाया पड़ रही है, तुम फौरन वहां से उठकर खड़े हो गए। यही अंतर था तुम में और मेरे पति में। यही वजह है कि वो हार गए और यही वजह है कि तुम जीत गए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो मेक श्योर मेरे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं मैं उन्हें बार बार thanks कहती हूँ। मैं अपने हर मैं अपने हर बढ़ते हुए सब्सक्राइबर को।